चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए।
देश की सेवा करनी थी और उसने वो करके बता दिया, उसने साबित कर दिया कि देश की सेवा किस तरीके से की जाती है। जब वो वापस आया तो मेरे सामने सिर्फ एक ही सवाल रखा था कि माँ तुझे पैसा चाहिए या इज्जत चाहिए।
आंसू और रोने के अलावा हमारे पास और कुछ बचा ही नहीं है सर। क्या कर सकते हैं?
पढ़ा लिखा और
हमें उसको बड़ा गर्व और नाज है कि साहब हमारा बच्चा।
मेरा बेटा तो रहा नहीं, देश का बेटा हो गया है।
पोपट बन के उड़ गए मेरे जग्गू के।
1-2 महीने बाद तो शादी होने वाली, उसके माँ बाप में उसको बहुत गर्व था।
भारी मन के साथ आज हमें इस सच्चाई को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि मेजर मुस्तफ़ा हमारे बीच नहीं रहे हैं। इसी क्रम में आज हम उनके विद्यालय पहुंचे हैं। सेंट पॉल स्कूल से पास आउट है मेजर मुस्तफ़ा। हमारे साथ मौजूद हैं फादर जॉर्ज विजय सर, जो उस समय प्रिंसिपल हुआ करते थे। आइए उनसे जानते हैं कि सर किस प्रकार के भाव और कैसी संवेदना है आपकी अभी।
It is very unfortunate to hear that Mustafa आज हमारे बीच में नहीं है। मैं ज़रूर समझता हूँ, अपने विद्यालय से जो भी बच्चे यहाँ से पास आउट होते हैं हमेशा ये सेवा भाव के साथ जाते हैं, क्योंकि हम लोग हर साल बच्चों को लेकर गांव में जाते हैं, गरीब परिवारों को घर बनाकर देते हैं, उसी प्रकार उनके दुख तकलीफों के साथ देते हैं। और इधर से पास आउट होने वाले बच्चे हमेशा टीचर के फील्ड में हो और राष्ट्र के अन्य सेवा कार्य में हो, हमेशा आगे बढ़ते हैं। इसके लिए NCC, scout इसी प्रकार का कार्यक्रम भी हमारे स्कूल से होता है। मैं अभी स्वर्गीय आत्मा के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। मेरा संवेदना उनके परिवारों के साथ, उनके टीचर्स के साथ, जो भी उनके प्रियजन है उनके साथ मेरे वेदना और संवेदना मैं प्रकट करना चाहूँगा और साथ ही साथ ये आत्मा के लिए मैं प्रार्थना भी करूँगा। धन्यवाद।
देखा आपने किस तरह से विद्यालय में भी एक पूरे गम का माहौल है। विद्यालय परिसर अभी हाल में दिवाली की छुट्टी चल रही है, पर फिर भी जो उनके प्रियजन हैं वो धीरे धीरे यहाँ इकट्ठे हो रहे हैं। इसके बाद ही उनके घर की ओर प्रस्थान करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं फिजिकल टीचर मुकेश जी चौहान, जो विगत कई वर्षों से यहाँ अपनी सेवाएं दे रहे हैं। मुस्तफ़ा से मेजर मुस्तफ़ा बनने का सफ़र शायद इसी ग्राउंड से शुरू हुआ होगा। हमने सुना कि वो एनसीसी के एयर विंग में भी थे और बाद में जाके वो इंडियन एयरफोर्स में भी गए। इस विषय में क्या कहना चाहेंगे आप और कैसे आप उनको जानते थे?
सबसे पहले तो बड़ा दुख का विषय है जो मुस्तफ़ा जी हमारे बीच में नहीं रहे। और मुस्तफ़ा बोहरा जी जो हमारे स्कूल के अंदर ही है, सेंट पॉल स्कूल के इस ग्राउंड के अंदर बहुत ही खेले कूदे हैं और इसी ग्राउंड के अंदर उन्होंने 2 साल एनसीसी एयर कोर्स किया हुआ है और बेस्ट कैडेट रहे, मतलब अपने टाइम पर मुस्तफ़ा एनसीसी में बहुत अच्छे कैडेट रहे हुए हैं, जिस कारण इनको अंदर देश में सेवा करने की भावना पैदा हुई और आगे जाकर ये इंडियन एयर में ज्वाइन किया उन्होंने।
जी, कुछ यादें आपके मन में आज भी उनकी कोई याद हो, किसी कंपटीशन में वो प्रथम आए हो या ऐसी कोई याद जो आप हम सब के साथ साझा करना चाहें?
वो ऐसे सरल स्वभाव के थे, उनका स्वभाव बहुत ही सिंपल सादा था और बहुत ही अच्छे इंसान थे मुस्तफ़ा जी। और उन्होंने जो भी आफ्टर 12 के बाद उन्होंने जो डिग्री की और स्टडी में बहुत अच्छे थे ये, और गेम्स में तो नो डाउट गेम्स हमारे इधर चलता है तो गेम्स में फिजिकली एक्टिविटी चलती रहती है। एनसीसी में ज्वाइन किया और बहुत ही अच्छे स्टूडेंट रहे।
हमारे साथ मौजूद हैं उनके क्लास टीचर जो 10th class में मुस्तफ़ा के क्लास टीचर हुआ करते थे मुस्तफ़ा जी के। सर, आपकी ही कोई प्रारंभिक शिक्षा ऐसी रही होगी जिस वजह से उनके अंदर देशभक्ति का भाव भी जागा, वो एनसीसी के कैडेट भी रहे और मुस्तफ़ा से मेजर मुस्तफ़ा बनने का सफ़र आपने अपनी आंखों से देखा है, इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? और आज वो हमारे बीच में नहीं है तो क्या संवेदना है आपकी?
बिल्कुल, वो क्लास में एक बहुत एक्टिव बच्चे थे, जिसको हम कहते हैं कि हर फील्ड में आगे आने वाला बच्चा, ऑलराउंडर जिसको हम बोलते हैं। और जब पीटीएम होती थी वो उनकी मदर के साथ आते थे और हम उनसे मम्मी से बातें करते थे, तो हमको लगता था कि अपनी गलतियों को जल्दी से स्वीकार करता था। सबसे बड़ी बात है, जब भी कोई गलती हुई या मैथमेटिक्स में हम कहते हैं कि कोई सवाल सही नहीं किया तो तुरंत अपनी गलती को मानता था। और मैं तो ये मानता हूँ कि जब हम मैथमेटिक्स में कुछ मिलिट्री से रिलेटेड सवाल देते हैं तो उन सवालों से जो जज्बा पैदा होता है बच्चों में, वो बहुत प्रारंभिक शिक्षा के लिए बहुत आवश्यक है। और वो जो हम सवाल देते थे, जिस तरह इतना रॉकेट इतने किलोमीटर इतने स्पीड से जाता है और इतने आगे बढ़ते हैं, या उसको कब कैसे मारा जा सकता है, कितना एंगल होना चाहिए, इस टाइप के हम कारगिल के बाद से इस टाइप के क्वेश्चन हम बनाने लग गए।
जी
और मेरे को लगता है कि उन क्वेश्चन से हमारे स्कूल से प्रतिवर्ष मिलिट्री में बच्चे ज्वाइन करते हैं।
जी, तो एक प्रारंभिक शिक्षा का महत्व तो हर व्यक्ति के जीवन में रहता ही है, क्योंकि कहते हैं कि समझने की उम्र भी वही उम्र है जब तक हम अपने स्कूल में रहते हैं। उसके बाद तो हम सिर्फ चीज़ों को मोल्ड कर सकते हैं, सीख नहीं सकते। सीखने की उम्र यही रहती है। ऐसी कोई याद जब स्कूल के अंदर कोई एक्टिविटीज़ होती है तो आप क्लास टीचर थे, ऐसी कोई याद कि किस तरह से वो आगे आकर एक लीडरशिप क्वालिटी उनमें थी, कैसे आगे आकर वो सारी जिम्मेदारी लेते थे?
हमारे स्कूल में एक 14 नवंबर को बाल मेला लगता है, फेट जिसको कहते हैं, उस फेट में वो बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते थे। कहने को कमर्शियल एक्टिविटी होती है, लेकिन उसमें टीम भावना का जो काम होता है उसमें बहुत अच्छे से काम करते थे वो।
क्वालिटी जो थी ये शुरू से ही स्कूल के अंदर इनको डेवलप कराई गई। विद्यालय कोई भी हो पर वहाँ की प्रारंभिक शिक्षा ही व्यक्ति के व्यक्तित्व को बनाने में मदद करती है। अब हम चलेंगे उनके घर की ओर, जहाँ आपको दिखाएंगे किस तरह से बेसुध माँ, बेसुध उनकी मंगेतर वहाँ इंतजार कर रहे हैं कि कब पार्थिव शरीर घर की ओर आए। आपको कब इस बात की सूचना प्राप्त हुई कि मेजर मुस्तफ़ा शहीद हो गए हैं?
सैटरडे मॉर्निंग को मुझे एक दिन बाद बताया गया मेरे फैमिली में।
जी।
मैं बाहर था, फॉरेन में था।
जी।
फैमिली ने मेरे से ये बात छुपाई ताकि मैं आसानी से आ सकूँ।
जी।
उदयपुर आने के बाद मुझे पता चला मेरा बेटा नहीं रहा।
जी। फौज में जाने का उनकी सोच बचपन से ही थी।
10th पास करने के बाद हर आदमी कोई ना कोई फील्ड में जाता है। उसने 12th किया, 12th के बाद में उसने बहुत सारे कंपटीशन फाइट किए। हर कंपटीशन में उसने रैंक प्राप्त की, लेकिन एनडीए के लिए उसने आउट ऑफ 80,000 कुछ था, 170 रैंक थी। उसने ये फील्ड चुना। हमने लाख मना भी किया होगा उसको, बेटा देख इसमें ज़्यादा खतरा है, ये है वो है, इससे ज़्यादा इज्जत वगैरह नहीं मिलेगी, उसका ये मानना था। और देश सेवा हर एक को करनी चाहिए, मुझे चांस मिल रहा था मुझे करने दो, ये उसकी पहली पसंद थी, इस हिसाब से हो गया।
जी।
उसकी माँ ने उसके लिए बहुत मेहनत की। 170 रैंक करने के बाद उसकी 3 एग्ज़ाम हुए बेंगलोर में, आई टेस्ट हुआ और बॉडी का पूरा चेकअप भी होता उसमें। कुछ एक आध प्रॉब्लम थी, उसने वो प्रॉब्लम सोल्व की और एनडीए में गया। लेकिन फर्स्ट 3 मंथ्स में उसको लगा यार मैं नहीं कर पाऊँगा। वहाँ हमने एक गार्जियन नहीं रखा था उसके लिए। उसने उसको मोटिवेट किया कि देख अभी जो है वही बर्दाश्त करना, उसके बाद तो सुनहरे दिन है। फिर उसने ठान लिया था कि मेरे को ये करना है। 3 साल एनडीए में निकाला है, 3 साल आईएम में निकाला,
पूरे शहर में
एक साल, 1.5 साल, 1.5 साल, 1.5 साल बेटा, एक साल।
1 साल आईएम में निकाला है।
जी।
उसके बाद उसको पोस्टिंग मिली।
अभी उनकी हालिया में कुछ समय बाद उनकी शादी भी होने वाली थी, जहाँ घर में शहनाई बजने वाली थी, वहाँ ये घड़ी का सामना करना पड़ रहा है। हम उनके स्कूल भी जाके आए, वहाँ पर भी हमारे विद्यालय के कुछ शिक्षकों से भी हमारी बात हुई। पूरे विद्यालय में भी गम का माहौल है, पूरा शहर भी गमगीन है। शहरवासियों को कोई संदेश के भाई किस तरह से अपनी भावनाओं पर काबू रखें।
सर वो तो मेरा बेटा तो रहा नहीं, देश का बेटा हो गया है। लाख कोशिश करूँ तो वापस आ नहीं सकता। हम अपनी भावना पर काबू रखे हुए हैं। मैं अपील करूँगा पूरे उदयवासियों से और मेरे रिश्तेदारों से और उसके दोस्तों से, फ्रेंड्स से, सबसे दुख की घड़ी में उसके साथ रहें, हमारा साथ दें, आशीष बनाए रखें।
देश की सेवा करनी थी और उसने वो करके बता दिया, उसने साबित कर दिया कि देश की सेवा किस तरीके से की जाती है। उसको सम्मान चाहिए था। उसने मेरे सामने दो ऑप्शन रखे थे जब उसका आईआईटी में भी सिलेक्शन हुआ और एनडीए में भी हुआ। लेकिन एनडीए में जब एसएसबी के लिए वो गया और वहाँ पर आर्मी का माहौल देखा, हमारे समाज से कोई भी नहीं है एक तरीके से, एनडीए से जाने वाले इस तरीके से करने वाला कोई भी नहीं है। जब वो वापस आया तो मेरे सामने सिर्फ एक ही सवाल रखा था कि माँ तुझे पैसा चाहिए या इज्जत चाहिए। मैंने कहा बेटा इज्जत से बढ़ के कुछ भी नहीं होता, बस इज्जत। माँ मुझे आर्मी में जाना है। तब मैंने कहा कि कोई भी नहीं है बेटा, कोई जाता नहीं है। तब हमने अपने धर्मगुरु से मैंने कहा अगर हमारे धर्मगुरु जो कहेंगे मैं वही फॉलो करूँगी। और जब हमारे धर्मगुरु में हमने इस बात के लिए पूछा गया तो धर्मगुरु की तरफ से ही ये चीज़ आया था कि एनडीए में उनको भेजने की रज़ा फजल की जाती है, बाकायदा बराबर लिखा गया कि एनडीए में जाने की रज़ा फजल की जाती है। और इसके बाद भी उनका आशीष हमेशा बना रहा। आर्मी में सिलेक्शन होने के बाद हमारे धर्मगुरु यहाँ उदयपुर आए, तब उनके सामने मेरे जब दीदार हुए तो बड़ी इच्छा थी कि मैं उनके सामने ये बात रखूं कि उसका एविएशन में सिलेक्शन हो।
अंतिम बार आपकी कब बात हुई उनसे?
बस रात को ही मेरी बात हुई थी मेरे से उनसे। वो हमेशा मुझे रात में वीडियो कॉल या फ़ोन पे बात कर ही लेता था और कभी कभी तो बस अपनी सोटी पूरे करते हुए भी बात करता था कि हाँ मेरी सोटी हो गई है। रात को वो अपनी सोटी के लिए पहले उन लोगों को पूरा मैपिंग वगैरह किया जाता है वो, और अक्सर यही होता था, वो बात करता भी सही, काम भी करता।
तो मेरे से रात को तकरीबन 9-10 बजे उसने बात की थी, 12 घंटे भी नहीं हुए थे। और
हाँ भाई सर, दिनेश जी सर, हाँ दिनेश जी बोलिए सर।
मुझे नहीं।
किस प्रकार का माहौल हो गया है घर का, परिवार का, पूरे उदयपुर का?
ऐसा पूछो मत, वो हमारे मेवाड़ की शान थी, वो हमारा बच्चा गौरव था मेवाड़ का। अब उसके जाने से उनके माँ बाप रिश्तेदार सबके हालत इस कदर हो गई है कि अब उसको हम बयान नहीं कर सकते उसके बारे में। और वो जो बच्चा आज भी हमारी आंखों पे नज़रों में घूम रहा है, लेकिन हम क्या कर सकते हैं सिवाय आंसू और रोने के अलावा हमारे पास और कुछ बचा ही नहीं है। तो क्या कर सकते हैं।
हमारे परिवार में पहला बच्चा इतना पढ़ा लिखा और इतना
पहला बच्चा ऐसा था, हमें उसको बड़ा गर्व और नाज था कि साहब हमारा बच्चा आज इस मुकाम पे पहुंचा है, और हमें बड़ा इस चीज़ का गर्व था कि आज बच्चा
हमने भी ये अंकल के लड़के की शादी में हम उसको देखा हमने, इसके पहले हमने नहीं देखा था।
बहुत उम्मीद थी। हम हमारे समाज के अंदर, पूरे हमारे कौम के अंदर और हमारे दुनिया में हमारे कौम के अंदर पहला बच्चा ऐसा था जो आज इस मुकाम पे पहुंचा है और ये पायलट बना है, और इसमें हमें बड़ा गर्व और नाज था।
हम मौसी के
हमें क्या कर सकते हैं साहब, ऊपर वाले के अपना अपना क्या दे सकते हैं।
अल्प आयु में चले जाना और हाल ही में उनकी घर में शहनाई बजने वाली थी और आज मातम का दिन
शहनाई बजने वाले
मातम का माहौल हो गया साहब, और उस बच्चे पे हमें बड़ा नाज था है, उसकी शादी की बड़ी उम्मीद थी उनके माँ बाप को।
बना रहे हैं।
आज उनके पत्नी के बच्चे का क्या हाल हो रहा है ये तो हमसे देखा नहीं जा रहा।
मकान बना था फतेह सागर।
अब क्या बयान करें साहब।
मौसी का पोता था, मैं उस बहुत प्यार करते थे। इतनी सी छोटी सी उम्र में उसने बहुत तरक्की करी थी, इतना आगे बढ़ा हमारे समाज में, इतना बड़ी पोस्ट पे कोई नहीं गया आज दिन तक, यहाँ तक कि मेजर और लेफ्टिनेंट बना वो। और उस पर हमें बड़ा नाज था। उसके 2 महीने बाद तो शादी होने वाली थी, उसके माँ बाप को उसको बहुत गर्व था और वो हमारे ख़ानदान का एक बहुत बढ़िया चिराग था, एक हमें उस पर हमें गर्व था। भगवान उसकी आत्मा को शांति दे और उसको जन्नत नसीब करे, हमारी यही दुआ है। हम आपसे भी यही चाहते हैं आप सब उनको श्रद्धांजलि दें और उसके हक में दुआ करें, उसको जन्नत नसीब हो, अल्लाह ताला उसको जन्नत नसीब करे।